कुछ भी एक्सपेक्टेशन बॉन्डिंग बना के नहीं चलो कि भाई मुझे गवर्नमेंट ही जॉब करनी है, मुझे यही जॉब करनी है, मुझे ऐसी ही जॉब चाहिए। अभी इतना क्रिटिकल टाइम है कि आपको जो मेहनत करने मिले, जहाँ मेहनत करने मिले, नॉट ओनली मेहनत हार्ड वर्कर, लेकिन आपको जो सीखने मिले, जो सीखने मिले आप उसको सीखते जाना, जो सीखने मिले। फिर भले किसी के यहाँ पर अभी आप फ्री में हो और किसी के यहाँ पे थोड़ा सा आप किसी को ऑफिस वर्क में मदद कर देते हो, किसी को कलीग्स हो अगर आप थोड़ा सा किसी और स्किल में मदद कर देते हो ना, तो भले वो फ्री में आप स्किल में भी मदद कर देते हो या उसके प्रोजेक्ट में मदद करते हो, लेकिन आपके लिए वो इन्वेस्टमेंट हो जाएगी वो, क्योंकि आप उसमें से बहुत कुछ सीखोगे और आपका टाइम है वो कहीं ना कहीं यूजफुल हो रहा है। तो ईर्ष्या करने के बदले आप उनसे कुछ ना कुछ सीखो कि वो कौन सी लाइन में गए, वो कैसी लाइन में गए, वो कैसे गए और उन्होंने क्या सीखने मिल रहा है, अभी वो क्या कर रहे हैं। तो आपको वो कहीं ना कहीं टैलेंट जो है वो आपको मिलता जाएगा। तो ईर्ष्या करने से तो कुछ नहीं होगा और ही आपका नुकसान होगा, क्योंकि आपका थॉट लेवल पे आप नेगेटिव होते जा रहे हो। तो एक तो वैसे भी देखो कहीं ना कहीं तो वैसे भी अभी हम स्ट्रगल कर रहे हैं, तो फिजिकली तो स्ट्रगल कर रहे हैं, बाहर स्ट्रगल कर रहे हैं, लेकिन ईर्ष्या करके अननेसेसरी मैं क्यों मन के अंदर स्ट्रगल लाऊं? उससे अच्छा आप अपनी वो मेंटल एनर्जी, अपनी फिजिकल एनर्जी और वो ईर्ष्या में लगाने के बदले आप अपनी टैलेंट को बढ़ाने में लगाओ, आप अपनी स्किल को बढ़ाने में लगाओ। तो भले आपने कोई भी डिग्री ली हो, आज हम दुनिया में इतने कैसे केसेस दिखते हैं, उन्होंने डिग्री कोई भी ली होती है, पढ़ाई कोई भी की होती है और आज उनका फेमस टैलेंट कोई भी होता है उनका। तो आपके अंदर भी ऐसे कोई ना कोई टैलेंट होगा, उसको निहारो, उसको बढ़ावा दो। आपने डिग्री ली है उसको बढ़ावा दो और कुछ ना कुछ सीखते रहो। Thank you.